सर, एक रिपोर्ट के मुताबिक चीनी अधिकारियों ने भारतीय मीडिया से बात करते हुए कहा है कि बीजिंग चाहता है कि दिल्ली के साथ उसके संबंध 2020 से पहले जैसे सामान्य हो जाएं। आखिर चीन के मन में आ रहे इस बदलाव के असल कारण क्या है?
नहीं जी, देखिए, चीन की हालत हम सबको पता है
जी।
कि अभी चीन अपने देश में उसकी इकॉनमी वो नहीं रह गई जो 2020 के पहले थी।
जी।
उसको भी डिफेंस पर काफ़ी खर्चा करना ही पड़ा, कर भी रहा है, किया उसने काफ़ी किया है।
जी।
मैन्युफैक्चरिंग बेस में उसकी कमी हो रही है, कंपनियां बाहर जा रही हैं, जीडीपी ग्रोथ नीचे है और प्रॉब्लम्स डोमेस्टिक उनकी भी हैं।
जी।
दूसरी चीज़, जो ट्रंप और अपना एडमिनिस्ट्रेशन आ रहा है उनसे भी इनको डर है कि ट्रंप से अगर टैरिफ्स लगा दिए तो इनका और मुश्किल हो जाएगा।
जी। जी। जी।
दूसरा जो है, भारत सबसे बड़ा उनका ट्रेडिंग पार्टनर एक तरह से हो गया है। तकरीबन 160 बिलियन डॉलर का हमने इंपोर्ट किया है और सिर्फ I think पैंसठ या छियासठ बिलियन डॉलर जो है हमारा आ, उसके साथ आ, नहीं पैंसठ नहीं, मेरे ख्याल से और कम है, सोलह या सत्रह बिलियन डॉलर ही रह गया है जो एक्सपोर्ट हुआ होगा, जो बढ़ के शायद तीस पैंतीस करने की सोच रहे हैं।
जी। जी।
तो ये काफ़ी फ़ायदा चीन को इससे है। लेकिन मैं जो आपने कहा कि प्रायर टू 2020 से पहले का चाहता है, दो से दो से 2020 से पहले आप देखिए तो क्या था, एम था चीन का कि आप इसको नीचे रखिए, बॉर्डर की चीज़ें हम पीछे रखिए, उसको भूल जाइए और ट्रेड पर हम और बाकी चीज़ों पर आगे बढ़ें।
हम्म। जी। जी।
वो लेके चल रहा है क्योंकि उसका फ़ायदा उसमें है।
जी। जी।
उसने अगर ये चीज़ मान लीजिए वो बात कर रहा है आज, तो ऑलरेडी जो उसने एलएसी पर अपनी इतना बढ़ा रखा है, अपनी डिप्लॉयमेंट डेवलपमेंट, वो क्या कम करेगा?
जी। जी।
क्या वो पीछे की 2020 के हालात में जाएगा?
जी।
वो तो कम नहीं कर सकता।
जी।
दूसरा, उसमें जो एक्स्ट्रा ट्रुप्स डिप्लॉय कर रखे हैं, मैं सिर्फ एलएसी की नहीं बात कर रहा हूँ, पीछे जिन्होंने अपने इतने गैरिजन और मिलिट्री गैरिजन और बाकी चीज़ें बना रखी हैं, उसका क्या होगा?
जी। जी। जी।
एयरफील्ड से लेकर के इतना उसने एयरक्राफ्ट और बाकी चीज़ें डिप्लॉय कर रखी हैं, उनका क्या होगा?
जी।
और जो सबसे बड़ी चीज़ है, आपसी मिसट्रस्ट जो हो गया है, वो कैसे दूर होगा?
जी। जी।
विश्वास कैसे करेगा आदमी चीन के ऊपर?
जी।
हमारा उनका प्रेसिडेंट आता है Xi Jinping, यहाँ आते हैं गुजरात में और साउथ में, मोदी वहाँ जाते हैं और उसके बाद ये चीज़ होती है।
जी।
तो आप कैसे विश्वास करेंगे? सबसे बड़ी चीज़ तो वही है, ट्रेड डेफिसिट और बाकी चीज़ें चलिए आप वो कर सकते हैं, क्योंकि देखिए उनको भी लग रहा है कि भारत तो अब बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग बेस बन जाएगा, अभी नहीं तो बाद में बनेगा।
जी।
डाइवर्सिफाई कर रहा है, आत्मनिर्भर हो रहा है, तो मुश्किल किसकी आएगी?
जी।
उन्हीं की आएगी। तो ये चीज़ें भी ये सोच रहे हैं कि कैसे क्या करें। और जैसे मैंने कहा कि China पूरा डोमिनेट करता है इंडिया के इंपोर्ट्स को।
जी।
मेन चीज़ों में मशीनरी देख लीजिए, फार्मास्यूटिकल्स, रॉ मटेरियल्स देख लीजिए, उसमें तो उन चीज़ों में आप टेलीफोन्स ले, ले लीजिए, आईटी इक्विपमेंट ले लीजिए, तो उसको कमी है। उसके इवन वो चाहेगा कि जो सॉफ्टवेयर्स उनके टिकटॉक और बाकी कंपनियां जो बंद हुई हैं वो भी आई थिंक सत्तर से ज़्यादा कंपनियों को बंद किया गया था, उनको भी वो चाहेगा।
जी, जी।
तो ये जो है, और इंडिया से कोई मेजर, चीन ने एक और बात है, देखिए लार्जेस्ट पार्टनर भले इंपोर्ट्स इंडिया में हो रही हैं, चीन ने शायद ही कोई इन्वेस्टमेंट भारत में किया है।
जी।
पिछले आप अगर पूरे आ, मैं कहूँगा 2000 से देख लीजिए, 24 सालों का आंकड़ा अगर आप देखेंगे तो मेरे ख्याल से करीब ढाई बिलियन डॉलर इससे ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट चीन ने नहीं किया है भारत में।
जी। जी।
तो मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा कुछ ये बढ़ जाएगा इनके साथ, लेकिन हाँ जो पॉसिबिलिटीज़ हैं इमीडिएट इस बात के बाद, डायरेक्ट फ्लाइट्स जो नहीं हैं, जो बंद हो गई थी, वो हो सकता है, पीपल टू पीपल कांटेक्ट हो सकता है, और उसमें सबसे पहले मीडिया कांटेक्ट तो हो ही गया, जो आप बात कर रहे हैं कि कुछ उन्होंने रिपोर्टर से बात की, वो कौन थे जो चीन नहीं, चाइनीज एम्बेसी ने उनको लेकर के वो गए हैं चीन में, जहाँ पर कि वहाँ पर उनकी ब्रीफिंग हुई है, उनसे बातचीत हो आ, कर सकते हैं वो। और देखिए बॉर्डर इशू हो सकता है चीन के पब्लिक में या उनका कोर इशू नहीं हो, बट भारत और भारत के पब्लिक के लिए, लोगों के लिए ये बॉर्डर इशू कोर इशू है तो उस पर उनको ध्यान देना ही पड़ेगा, हम भी ये नहीं छोड़ सकते।
जी।
क्योंकि देखिए हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने क्या बोला था Xi Jinping के मीटिंग में कि म्यूचुअल ट्रस्ट, म्यूचुअल रिस्पेक्ट और म्यूचुअल सेंसिटिविटी होनी चाहिए एक दूसरे के प्रति।
जी।
तो जब तक वो चीज़ नहीं आएगी तब तक मुझे नहीं लगता। और मैं ये भी कहूँगा कि ट्रम्प तो एक फैक्टर है ही लेकिन आ, मैं एक और अंडरलाइंग फैक्टर लाना चाहता हूँ कि क्या यह भी है कि चीन ने कोई ऐसा इंडिकेशन दिया है
जी, जी।
प्राइम मिनिस्टर मोदी को कि वो भारत की यूनाइटेड नेशन जो सिक्योरिटी काउंसिल है सिक्योरिटी काउंसिल में जिसको देश दुनिया के बाकी सभी देशों ने और बाकी सभी परमानेंट पावर्स ने सपोर्ट कर, कर दिया है, रूस से लेके सभी ने, चीन ने नहीं किया था।
जी। जी।
क्या चीन ने इंडिकेशन दिया है कि वो भारत को सपोर्ट करेगा उसमें?
जी। जी।
तो अगर वो है तो फिर मेरे हिसाब से तो भारत अगर संबंध सुधारने की पहल स्वीकार करता है तो एक अच्छी बात होगी, अच्छी नहीं मैं कहूँगा बहुत महत्वपूर्ण बात होगी भारत के फ्यूचर के लिए।
जी।
और जो जितने ग्लोबल साउथ हैं इनकी फ्यूचर के लिए, अगर इस इस चीज़ पर अगर ये बात आगे बढ़ती है तो।
जी। जी। जी, बिल्कुल सर। और इसी से जुड़ा हुआ सर एक और सवाल मैं करना चाहूँगा, क्योंकि जैसा आपने कहा कि चीन भी वहाँ पर सब चीज़ें इतनी डिप्लॉय कर रहा है, तो हमारा हालांकि गश्त भी शुरू हो गई है एलएसी पर, जो टकराव के बिंदु थे वहाँ पर, और पीछे भी हटे हैं दोनों पक्ष। लेकिन मैं अभी फायर एंड फ्यूरी का एक ट्वीट देख रहा था, उन्होंने एक वीडियो जारी किया है कि किस तरीके से सर्दियों के लिए तैयारी शुरू हो गई है। हमारे जो जवान हैं उनका जो जोश है वो पर्वतों से भी ऊंचा है और भाग के बस चढ़े जा रहे हैं, और हजारों किलो की गन, जहां पर आप अपना बस्ता भी शायद लेके चढ़ना मुश्किल होता है, वहां पर हजारों किलो की गन को खींचकर एकदम चोटी पर वहां पर तैनात कर दिया गया है दुश्मन को जवाब देने के लिए। तो ये क्या दर्शाता है सर?
देखिए, भारत कोई गैप नहीं छोड़ना चाहता।
जी।
पहले होता था कि हम पीछे आ जाते थे जाड़ों में, और इसका फायदा उठा करके, और वही जो ट्रस्ट की बात हम कर रहे थे, डिस्ट्रस्ट हो जाता करके, मिसट्रस्ट एक तरह से हमारी मिसट्रस्ट होती थी, वो डिस्ट्रस्ट करके वो हमें जो है फ़ायदा उठा के ऊपर आ जाते थे।
जी। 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 जी।
वो गैप भारत नहीं छोड़ना चाहता है।
जी।
और भारत नीचे भी आएगा तो इतनी ऐसा नहीं कि जाने में हमें समय लगे कि हम उतने अप्रिशिएटेड टाइम में पहुंच जाएं, उनका मुकाबला कर सकें, उनको आगे नहीं बढ़ने दें, लेकिन नज़र में रखें और हिम्मत ना होने दें कि वो अभी आगे आ पाएँ।
जी। जी। जी।
तो भारत अब कोई चूक होने नहीं देगा अपने से भी, और उनको ये नहीं मौका देगा कि वो कहीं आगे बढ़े और किसी किसी कमी का फ़ायदा उठाएं।
जी। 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 जी बिल्कुल सर। तो आज के कार्यक्रम में सर आपने इजराइल ने जिस तरीके से दक्षिणी गाजा में ख़ासतौर पर हमले फिर से बढ़ा दिए हैं, उसके कारणों पर, प्रभाव पर, और किस तरीके से कतर मध्यस्थता से पीछे हट गया है, उस पर आपने प्रकाश डाला। साथ ही रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर आपने विस्तार से जानकारी दी है। इस युद्ध के चलते भारत को जो रक्षा संबंधी जो सप्लाईज होनी थी उस पर क्या असर पड़ा है, इस पर भी आपने विस्तार से जानकारी दी, और भारत चीन संबंधों पर भी आपने प्रकाश डाला है। इस कार्यक्रम को सर आपने काफ़ी ज्ञानवर्धक बनाया, और मुझे लगता है कि ये जो लंबी चर्चा है इससे पाठकों दर्शकों के मन में कई सारे जो सवाल उठ रहे होते हैं उन सबका उनको आज जवाब मिला होगा। आप इस चर्चा से जुड़े सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहे आप प्रभासाक्षी के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।